साथियों नमस्कार। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की आर्ट एंड क्राफ्ट भर्ती को लेकर अभी अभी एक घंटा पहले नई अपडेट आई है। साथियों, ITI के लो मेरिट वाले आवेदकों को मिला मौका, आयोग ने 13 दिसंबर को इंटरव्यू के लिए बुलाया। जी हाँ साथियों, एक घंटा पहले की नई अपडेट है। हरियाणा में 816 आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर भर्ती की प्रक्रिया में चयनित अभ्यर्थियों को सुप्रीम कोर्ट ने अयोग्य करार दिया है। अब हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने लो मेरिट वाले आवेदकों को इंटरव्यू कॉल दी है। आयोग ने ITI के सेठ art and craft diploma holder को 13 दिसंबर को आयोग के कार्यालय में बुलाया है, यानी पंचकुला में 13 दिसंबर को सेठ ITI वाले कैंडिडेट के होंगे इंटरव्यू। तो इस प्रकार एक नई और ख़ास और अहम अपडेट आप सभी के लिए। साथियों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खत्री ने बताया कि आयोग ने ITI और फाइन आर्ट कोर्स करने वाले लो मेरिट वाले आवेदकों को इंटरव्यू कॉल कर दी है। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से दो वर्षीय आर्ट एंड क्राफ्ट का कोर्स कर चुके चयनित अभ्यर्थी इस इंटरव्यू प्रक्रिया के विरोध में हैं। शुक्रवार को चयनित अभ्यर्थी सीएम खट्टर से मिलने के लिए जाएंगे, तो देखेंगे साथियों जो होगा आगे की अपडेट भी आपको दे देंगे। और साथियों आगे कैंडिडेट्स ने कहा यदि सीएम से मुलाकात नहीं हुई तो वो विरोध करेंगे। चयनित अभ्यर्थी बलदेव ने बताया कि गुरुवार को वो शिक्षा सदन में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय द्वारा दो वर्षीय आर्ट एंड क्राफ्ट कोर्स को ITI के आर्ट एंड क्राफ्ट कोर्स के बराबर मान्यता प्रदान करने वाले प्रमाण पत्र को लेकर पहुंचे थे, परंतु मौलिक शिक्षा निदेशक या किसी अन्य अधिकारी ने प्रमाण पत्र नहीं लिया। तो साथियों, इस बात से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सरकार का मूड क्या है अब नवचयनित आर्ट एंड क्राफ्ट शिक्षकों के लिए। साथियों, चैनल जो भी अपडेट लेकर आता है वो आपको कैसी लगती है, अगर अपडेट अच्छी लगती है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। हम इस चैनल पर लेकर आते हैं शिक्षा जगत से जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी लेटेस्ट अपडेट, सीबीएसई, HBSE, ICSE या किसी भी अन्य बोर्ड से संबंधित, चाहे वो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से जुड़ी हुई भर्ती से संबंधित हो। साथियों, इस तरह की अपडेट जानने के लिए चैनल के साथ प्यार और समर्थन बनाए रखना, आपको हर छोटी बड़ी अपडेट से रूबरू करवाते रहेंगे। तो आज की इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार, वंदे मातरम, राम राम।